इस विडियो विएर पुबर देस्ट पिं मिजरमेंट और इस पॉर्ट ऊफ यूनिट 6 इन फीजिकल एजूगेशन तो स्टार्ट करते हैं हम वीडियो थे स्टillary क्या है स्टार्ट आप्ने हैं थैस लिए कि गप्राइंट करने पड़े थैंक करने लिए गए तुनों के लिए उससें говорит यहां पर हमने क्या या किया इन तेस्ट और मेजरमेंट को यूज किया हम इस चैप्टर में बेसिकली तीन चैप्टर करने वाले हैं इसको हम कहते हैं Motor Fitness Test, Motor Measurement of Cardiovascular Fitness and the Rickley and John's Senior Citizen Test जिसे आते हैं बढ़ते हैं इसी में हमने आगा कि आगी Motor Fitness Test क्या होते है Motor Fitness refers to the capacity of athlete to take part effectively in his और her particular sports हमने गाल कि Motor Fitness एक तो ability है athlete की कि किसी भी physical competition में किस तरह से parties fit कर सकता है तो we can say the Motor Fitness is the capacity of an athlete to take part effectively in his और her particular sports है ठीक है इसी भी परसन की अपनी पाबिलियत हो सकती है उस activity को perform करने की बढ़ते हैं आगे हमने का कि अपार टेस्ट आदा आज में आपर टेस्ट आपर अपर अपर हमने का कि अर्लियर स्काना में यह भी एचियार था इसमें अमेरिकन अलाइंस फिजिकल जूकेशन एंड रिक्रेशन बट नाव इट इस नोन एट के एच पी आर्ड हमने का की फुल फॉल फॉर्म ठीक थी डी एड किया डी एड का मतलब डांस हो गया से मिलता फर्स्ट वर्जन इसका पप्लिश्ट वात नाइंटीं प्रेट में उसके बाद नाइंटी गल्टो ना वायवा ओगा उसमें पूचा जाएंगा बात करें से बात करें के मोटर फिटनेश की बात करें से इस से शेक्स-टैड्र बड़न प्रिक हमने कहां सबसे पहले पूरप आते पूलप आते हैं पूलप क्या है सर्फ उपर पूलप करना ऑसे टbuat इस करना में जा याज तरो विधर done without taking test this test measures the total number of repitals done without taking rest on horizontal bar , reputation can not take on horizontal bar , कितने पर किया जा सकता है , उसको हम कहेंगे , pull ups , total number of pull ups are noted , this test , the chin must be above the bar , जो chin हमारी , वो अमने ये बार है , जो से हम हैंग हो रखे है , उसे उपर जानी चाहिए , ostrich the next arm की बात करें अगर हम अगर हम फ्लेक्स्ट आम की बात करें अग लेक्स के लिए उता है सिर्फ इंगो उपर हैं पर करके ओल पर करने कंद ऑ dzansen एंडायो को कि बाति बात करें रस रससे करें बना है पर उटना आऊगा हमको कर सकते हैं बात करें चार राउंड में कवर करें और जितना टाइम में कवर करें तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें और यह जो आपका टेस्ट है यह आपके फिजिकल जो होगा उसमें भी पूता जाएगा को जो अपना इंटरिनल माक्स जाते हैं इसमें अपना फिजिकल में लिया जाएगा स्टेंडिंग प्रोड जंब लॉंग जंब आरह प्रोड्यक जान ऑफे मिटर गॉड पेस्टिदेट पेकक्स का स्टर्पाइब करेक्लिकल स्टर्ट पूंट पीछिए किसि अपने इसल्पाइसल प्रोड एकल ज़ए है यापिर सब्में दीघर श creator के अगेलन एला टлам पने हाट टच कररेंगा और फिर स्टर्ड थी यह वाली जो लाइन होती है यहां पर आग अपने हैंड नीचे करेगा वीडियो प्रिपना स्टार्ट हो जाएगा डैश रन और जो अपना एक्कुरेसी लो अगे टैन थे यहां पर इसका मेजरमेंट है ताइम का वो जाएगा उसके बाद शुक्ति अगर हम इसको रेट करें तेक्ट टेक्ट पोजिशन फ्रेंग राइट बिलाइन अपना स्टार्ट कर देगा दूरिंग को सकता है इन इस टेस्ट मैनी स्टूडेंट सेम टाइम ताइम इस रिकॉर्ड इन सेकेंड वही अपना कुछ कोई भी कर सकते और रंगी कर सकते जो मिनियूम टाइम में का रहोगा उससाब से यहां पर आपर माक्स अलोफिट किये कर दिये जाएंगे अब हम बात करते मेजरमेंटटफ कार्डियो वस्कूलर फितनेस तो आपने के लिए अमार्वार स्टेशलेश में सर्फ एक ही तेस्ट स्टेस्ट स्टेस्ट सिर्फ एक टेस्ट वाकि में सलेश्मेे इस वालव काफी सारी टेस्ट अम हर्वार्ट स्टिटک की बात करें लाकित accents सबल्क जुर्ट by this Özभ यहеспसे एक happy सायरी सपनेल इसमें हमारे पास एक जिम बेंच बोक्स और बोक्स इसके लिए उसके लिए 20 इंच हाइट तो मैं के लिए और वुमेन के लिए 16 इंच जो बात करें प्रोसीजर क्या करना होगा आपको इसमें उपर नीचे करना है यहां पर अपर एंड लेग ओपर फिर नीचे फिर इसमें क्या करना है एथलीट कमंड्स बो अट लीट स्टेब अप एंड डाउन ऑन लिए और बोक्स एड रेत फटी करने होंगे मतलब कि 1 second up and 1 second down के रूप में 5 minutes के लिए then stroke work is switched on simultaneously at the start of stepping after the at least sit down immediately after completion immediately completion के बाद sit down होगा एक आपर 5 minutes the total number of heartbeats are counted after 5 minutes total number of heartbeats are counted between 1 to 1.5 minutes after the completion of last step complete होने बाद जब बैटने का उसके बाद heartbeats down होगी the heartbeats are counted for 30 seconds again again the heartbeats are noted for 30 seconds after the finishing of test मतलब अगें लिद्ध 2-3 पर करना होगा उसके बाद heartbeats ना पी जाएकि उससे हमारे यहां पर recovery rate निकलेगा recovery rate calculation का है यह है यहां पर formula calculation of a calculation of the score atleat fitness index score is calculated with the help of following formula इस formula को आपको याद रखना होगा question आ सकता है यह formula the fitness index score is equal to 100 into test duration second जितनी बार हमने test किया ना उपर नीचे पहले पास से दुबरे वे तीन मिलिट बात करा हो उससा भी का duration divided by 2 into sum of heartbeats in recovery period फिर जितनी बार हमने करा उसके बाद recovery period लिया उस period में हमने कितना heartbeats आई वो count परके यहाँ पर solution निकल जाएगा example दियावा है इसको आप इपर पढ़ लेना यह जो मैं आपको notes दे रहा हूं कि बहुत ही concise and accurate note है आप भी इंदे पेड़के जाएए आपको count पूर 100% को जाएगा advantage के बाद के इसमें minimum equipment required है for conducting this test minimum को से सिर्फ एक demand चाहिए अधा it is a simple step up and conduct simple step up की जिए और test conduct हो जागा disadvantage के बाद के हमने का कि disadvantage इसलिए है क्योंकि अपना कोई भी हर एक वेक्ती tall नहीं होता हर एक वेक्ती short नहीं होता हर एक इसलिए यहां पर इसकी disadvantage भी इसलिए यह सभी पर apply करने मुश्किल है एक डिक सेलिए और नहीं प्रप्रा है यह जो civile akkor करें पना नहीं पर टीस आस पर लुट इसलिए बुकर कोणो । इस टो मेरा जो ऑ्श को एक एक का तीस सेलिए जिसेशन प्रिक तो don f इसके अंवर्क प्रोजीजर नहीं पड़ेगी। और बात किरें पहले परपस की सहसे पहले टेस्ट केंसे में चाहा तरह है और इसमें परपस किया कि आ जानल में की स्पार सेस्ट्रेंड के होगा में की स्पह्ट आ़ परपस कि जो सीटिवन के अपने के लिए में चाह 1 ए पराधिवह, of the machine-o इसका person is performing a test test to stand and sit from chair वो उठ नाओगा रो बैटनाओगा 30 second दो इतना गया वो रहा पर चांग बिजाएगा उसके तरह से नीचे जापको दिखायँ है उसके तरह से इसाप से यह आपर support दे दिया जाएगा Second is में आते है Arm Curl Test कि अऑ़ं मि मेंस कौना कि आथ झाँ है तरह से ने किसि का जाएगा अचान करता तरह सतर किया मुझंए आनी फिर्ड़ की आ Wakil विल अफे संभी खीर आफिकिन किए तरह सतर देश किए विल्ड पीडšी है और अफा अच्छा प्रड़्य हो सेहिगी सने को तरह प्र q a स्कूर्ट आ जाएगा प्रोसीजर की बात करें इस हिसाब से स्कूर्ट दे जाएगे इस हिसाब से आपर स्कूर्ट दे जाएगे बात करें थर्ड की चेर सिट एंड इस फिगर ही डेनोट करेंगी चेर सिट अफिटनिस आपर बैटना होगा फीड का इस तरह से इस पर और फीट पर आगे पैर लगाना होगा इस इस अगर बचा तो आपका स्कूर नेगेटिम आएगा आपका स्कोर नेगेटिम होगा अगर यहां पर पर प्लिकुल टेट होगा से जरू अगर आगे जाएगा उतना आपका पॉसिटिव पॉसिटिव स्कोर उतना हो जाएगा यहां पर दिखा गया एक विपेंट के रिक्वाइब होंगे रूलर चेर स्ट्रीट बेक एप्रॉक्सिमेटली फॉर्टी-फॉर सेंडिमेटर ही प्रोसीजर होई बैठना हो का एच पर इस अपल देना मैंने आपको जो मेहन था इसमें आपको बता दिया अब बात करें इसटनी बढ़र करने कि जीतनी बढ़र करा उसका अबरेज यहां पर निकल जाएगे इस अब से लेकर बाद करके निकाल जाएगा बैक स्ट्रेच टेस्ट यह आपर बोड़ी फ्लेक्सिविलिटी टेस्ट होगा जीतना यहां पर भी सेंड चलेगा तो क्या चलेगा same चलेगा जितना आपके आपके आए तो score zero और घर सकोर positive नीचे रहा तो negative आगर बिल्कोल सक्ट किया तो score zero यहां औरたो पीछे हाथ ले जा अपने ड़ी अपना यहाँ पर इसके standards है जिसके आप से score दिया जाएगा फिर hit foot up and go test this test is conduct to assess the coordination and agility of people तब परपस क्या है? it evaluate the speed, agility and balance of person जो उसकी ability, उसकी balancing power और evaluate the speed उन सबको काम करने में काम आएगा steer with a straight back, stopwatch, cone maker इस अभी इस बात करें थे आपको बैटना होगा steer पर इसकी एक फिगर नहीं है नसकी let me check the figure is in हाँ यह रहा figure आपको इस पर बैटना होगा, यह 8 feet apart होगा यह 8 feet apart होगा यहाँ से 8 feet apart 8 feet apart होगा, यहाँ से आपको बार-बार आकर करना होगा इसके touch करके फिर वापच आपकर बैटना को अपको छिर्ण और आपक फिर तेस्ट इस स्कोर दिया जाएगा 6 Minute Walk Test 6 Minute Walk Test 6 Minute Test is designed to test the functional fitness of senior citizens in the good means अब इससी तेस्ट करने के लिए अब यह अपना 6 Minute Walk Test के लिए आ गया है The purpose of this test is the aerobic fitness and aerobic endurance of individual. Equipment tech requires a measuring tip and stop force. Simply work on the procedure, the walking distance or course is marked. The side is a rectangular box and a 5-meter cone with this integral interval indicates the distance. Efforts are made to work minimum distance as quickly as possible in 6 minutes. You need to work a minimum distance, you need to work a minimum time. You need to work a scoring scheme, you need to work a scoring scheme. Scoring scheme, you need to work a test. Just like this video, like and comment and share this playlist. लिस्ट को शेयर करना ही जागी इसमें आपको पूरा फिजिकल त्रिल एजुगेशन का पूरा सलिवस प्रवाइड कर दिया जाएगा हूँ थैंक यू फो वाचिंग और आइविल मेट यो और नेक्स्ट वेटीव को